हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में Markowitz portfolio theory और उसके एजम्पशंस को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, नाम से क्या समझ में आ रहा है, Markowitz portfolio theory मतलब एक इकोनॉमिस्ट जिनका नाम Markowitz है, उन्होंने एक थ्योरी दी है, एक मॉडल दिया है जिसका नाम क्या है, किस चीज़ पे ये थ्योरी या मॉडल दिया गया, पोर्टफोलियो पे। तो Markowitz portfolio theory, portfolio के रिगार्डिंग Markowitz की जो थ्योरी दी गई है वही आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली इसको समझने के लिए हमें क्या जानना ज़रूरी है कि पोर्टफोलियो क्या है, है ना। जो थ्योरी है, जो मॉडल दिया गया है वो किस पे दिया गया, पोर्टफोलियो पे दिया गया। तो आखिर पोर्टफोलियो है क्या चीज़? तो देखिए, पोर्टफोलियो हम किसे कहते हैं, ये क्या होता है, एक एसेट्स का कॉम्बिनेशन होता है, ये सिक्योरिटीज़ का कॉम्बिनेशन होता है। अब एसेट्स और सिक्योरिटीज़ के कॉम्बिनेशन से ऐसे समझिएगा कि जैसे कि आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, आप एक इन्वेस्टर हैं और अब आपके पास मान लीजिए दस लाख रुपए हैं, तो आप या तो इस दस लाख रुपए से किसी एक कंपनी के शेयर्स खरीद लीजिए, या फिर आप इसी दस लाख शेयर से एक कंपनी के डिबेंचर खरीद लीजिए, या आप इसी इसी दस लाख रुपए से कहीं पे डेरिवेटिव या किसी और मार्केट में इन्वेस्ट कर दीजिए। तो एक तो ये तरीका होता है इन्वेस्टमेंट का। एक तरीका अगर मैंने ये ऑप्ट किया कि इसी दस लाख रुपए को, इसी दस लाख रुपए से मैंने शेयर्स भी खरीद लिए, बॉन्ड भी खरीद लिए, किसी और कंपनी के डिबेंचर्स भी खरीद लिए, कहीं की एफडी खरीद ली, कुछ कमोडिटी मार्केट में डाल दिया। तो अभी मैंने क्या किया, अलग अलग एसेट्स, अलग अलग सिक्योरिटीज़ में अपने पैसे को इन्वेस्ट किया है। तो ये जो अलग अलग जगह मैंने इन्वेस्ट किया ना, यही टोटल में क्या कहलाया, पोर्टफोलियो कहलाया। अब मेरा एक पोर्टफोलियो हो सकता है portfolio A, portfolio B, portfolio C, ऐसे कई पोर्टफोलियो हो सकते हैं। मतलब एक पोर्टफोलियो में मैंने सिर्फ शेयर्स, बॉन्ड्स और डिबेंचर रखे हैं, दूसरे पोर्टफोलियो में मैंने कुछ शेयर्स आईटी कंपनी के, कुछ आ, आपके बैंकिंग सेक्टर के, कुछ टेलीकॉम इंडस्ट्रीज़ के सिर्फ शेयर्स में इन्वेस्ट किया, पर अलग अलग कंपनी के शेयर्स में, अलग अलग सेक्टर, अलग अलग इंडस्ट्री के शेयर में किया, तो मेरा पोर्टफोलियो भी हो गया। ऐसे ही मैंने अलग पोर्टफोलियो बनाया, पोर्टफोलियो सी बनाया। तो मतलब पोर्टफोलियो का मतलब समझ में आ गया कि कॉम्बिनेशन है किसका, एसेट्स एंड सिक्योरिटीज़ का। So that is what collection of investment that includes stocks, bonds and other types of assets. तो अब यहाँ पे क्या बात उठी कि ये जो थ्योरी आप समझने जा रहे हैं जिसे Markowitz ने दी हुई है, इस थ्योरी में हम इसे पोर्टफोलियो के बारे में बात करने वाले हैं। मतलब ये जो पोर्टफोलियो आप डिसाइड करने वाले हो ना, उसी के बारे में बात होने वाली है। तो बेसिकली ये जो थ्योरी है वो क्या कहती है कि एक इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी है। पूरा Markowitz portfolio theory है, जो पूरा मॉडल दिया गया है वो क्या है कि इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी है। इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी का क्या मतलब हुआ यहाँ पे कि हम एक जो इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, हम स्ट्रैटेजी अडॉप्ट कर रहे हैं एक ऐसे पोर्टफोलियो को क्रिएट करने की और सेलेक्ट करने की जो हमें मैक्सिमम रिटर्न देने वाला है। मतलब मेरा जो ये कॉम्बिनेशन ऑफ एसेट्स होने वाला है ना, एक ऐसा कॉम्बिनेशन ऑफ एसेट्स बनने वाला है जहाँ पे मेरे पास ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न आएगा, है ना। हम एक ऐसे पोर्टफोलियो को तैयार करने वाले, ऐसे पोर्टफोलियो को सेलेक्ट करने वाले हैं जिसके बेसिस पे हमारा रिटर्न मैक्सिमम होगा। ये मॉडल, ये थ्योरी हमें इसी पोर्टफोलियो को क्रिएट करने में और सेलेक्ट करने में हेल्प करेगी। सो बेसिकली ये जो थ्योरी है वो आई कहाँ से, Markowitz मॉडर्न portfolio theory भी इसे कहते हैं। और ये आई कैसे है, तो ये हैरी Markowitz मॉडल।
बेसिकली ये थ्योरी हैरी Markowitz के थ्रू आई, जिसका नाम रखा गया था हैरी Markowitz मॉडल, जो कि पहली बार जो पब्लिश हुई थी वो एक जर्नल में पब्लिश हुई थी, जर्नल ऑफ फाइनेंस में 1952 में। और वहाँ पे इस पेपर का जो नाम था वो पोर्टफोलियो सिलेक्शन था। तो मतलब इस पोर्टफोलियो सिलेक्शन के अंदर ये मॉडल को डिस्कस किया गया था फर्स्ट टाइम में और इनके जर्नल में, राइट। अब यहाँ पे इस मॉडल के बारे में बात क्या की गई, तो बेसिकली ये जो मॉडल थी, ये जो पूरी थ्योरी थी, वो रिस्क और रिटर्न को एनालिसिस करती थी और उसके रिलेशनशिप को समझती थी। देखिएगा, जब आप पोर्टफोलियो पे इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं या पोर्टफोलियो के सिलेक्शन की बात कर रहे हैं, हमें ये तो समझ में आ गया कि ये जो हम थ्योरी पढ़ने जा रहे हैं वो बेसिकली हमें सिलेक्शन में हेल्प करने वाली है। किस चीज़ के सिलेक्शन में? एक ऐसा पोर्टफोलियो चूज़ करने में जिस पोर्टफोलियो से हम ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न पाएँ। तो देखिए, दो चीज़ होती है और ये पूरी थ्योरी भी वैसे ही काम करेगी, रिस्क और रिटर्न, है ना। क्योंकि अगर आप रिटर्न ज़्यादा कमाना चाहते हैं तो आपको रिस्क भी लेना पड़ेगा, है ना। तो ये क्या करेगी, ये थ्योरी रिस्क और रिटर्न को एनालिसिस करेगी कि भाई रिस्क कितना है और रिटर्न कितना मिल रहा है। अब हम कॉम्बिनेशन बनाएंगे कि भाई रिस्क कम लगे और रिटर्न ज़्यादा मिले, या रिटर्न जितना मिल रहा है उतना ठीक है पर रिस्क कम लगे। तो इस तरह से हम इसका कॉम्बिनेशन बनाएंगे और इस रिस्क और रिटर्न के रिलेशन को समझेंगे कि किस तरह से ये वर्क कर रहा है, है ना। और ये हम जानते भी हैं कि कहा जाता है कि ज़्यादा कमाना है तो रिस्क भी ज़्यादा लेना पड़ेगा। तो ऑब्वियस सी बात है, अब आप इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं तो एक ऐसा पोर्टफोलियो चूज़ करना पड़ेगा जहाँ पे हम इस चीज़ को बैलेंस कर पाएँ, है ना। तो ये पूरा मॉडल हमें इसी चीज़ पर वर्क करेगा, इस रिस्क एंड रिटर्न को एनालिसिस करने वाला है। तो ये क्या है, एक प्रैक्टिकल मेथड है जहाँ पे हम उस इन्वेस्टमेंट को सेलेक्ट करने वाले हैं जिस, जिसमें हम क्या करेंगे, ओवरऑल रिटर्न को मैक्सिमाइज कर पाएँ within acceptable level of risk. मतलब उस रिस्क के लेवल पे जो रिस्क एक इन्वेस्टर एक्सेप्ट कर सकता है। जैसे आप कहते हैं ना कि बीइंग एन इन्वेस्टर मैं इतना परसेंट तक का रिस्क इतने परसेंट तक का रिस्क बियर कर सकता हूँ, एपेटाइट कर सकते हैं, है ना। तो इतना तक रिस्क चलेगा, टॉलरेट कर सकते हैं। तो जो भी एक्सेप्टेबल लेवल ऑफ रिस्क है इन्वेस्टर का, उस एक्सेप्टेबल लेवल ऑफ रिस्क पे मैक्सिमाइज रिटर्न देना, ओवरऑल कॉम्बिनेशन ऑफ एसेट से ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न देना, इस चीज़ को सेलेक्ट करना है, ऐसे पोर्टफोलियो को सेलेक्ट करने का ये मॉडल एक तरीका है, ये मॉडल आपको हेल्प करने वाला है। Okay, so this theory is based on two main concept. दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इस थ्योरी में पूरा काम किया गया है। वो क्या क्या है? पहली बात कि जो भी इन्वेस्टर हैं उनका मेन ऑब्जेक्टिव जो है वो रिटर्न को मैक्सिमाइज करना है एनी लेवल ऑफ रिस्क। जो भी रिस्क आपके सामने दिया जा रहा है, जैसे अगर इन्वेस्टर बो, अगर बोला जा रहा है कि इस पोर्टफोलियो में, मतलब जहाँ जहाँ भी आप इस अपने पैसे को लगाएंगे, इस पोर्टफोलियो में अगर शेयर्स, बॉन्ड, डिबेंचर्स आ रहे हैं और टेलीकॉम इंडस्ट्री और आईटी सेक्टर्स और या फिर बैंकिंग सेक्टर, इन तीन सेक्टर्स को इन्वॉल्व करके ये पोर्टफोलियो बनाया गया है, मतलब इन तीनों सेक्टर्स में आपकी इन्वेस्टमेंट होने वाली है। तो अब इस तीनों सेक्टर्स में अगर बोला जा रहा है दस परसेंट का रिस्क है, तो हम वो दस परसेंट के रिस्क पे ही कितना ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न पा पाएँ, ये एक पहला एम होता है इस थ्योरी का। मतलब ये मानती है थ्योरी कि मैक्सिमाइज रिटर्न करना है। दूसरा, काम क्या करना है इस थ्योरी को? रिस्क, जो भी रिस्क है ना उसको डाइवर्सिफाई करना है, रिस्क को मिनिमाइज करना है। और रिस्क को मिनिमाइज करने का तरीका इन्होंने क्या बताया? डाइवर्सिफाई करना है। डाइवर्सिफाई करने का मतलब पोर्टफोलियो को अलग-अलग जगह पे इन्वेस्ट करना। फॉर एग्जांपल आप ये समझिएगा, और डाइवर्सिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है इस मॉडल में। तो आप ऐसे समझिएगा कि जैसे सपोज करिए कि आपको इन्वेस्टमेंट करना है ना दस लाख रुपए। अब आपने क्या किया, एक ही सेक्टर, एक ही इंडस्ट्री को चूज़ किया, आईटी इंडस्ट्री को चूज़ किया, और आईटी इंडस्ट्रीज़ के अलग-अलग कंपनीज़ पे, इन्फोसिस, विप्रो और अलग-अलग कंपनीज़ में आपने पैसे, शेयर्स लगा, शेयर्स खरीद लिए या जिस भी सिक्योरिटीज़ में आपने इन्वेस्ट कर दिया अपने दस लाख रुपए को। अब यहाँ पे सेक्टर तो एक ही है, कल को मार्केट में कोई प्रॉब्लम आई, मार्केट डाउन गया, तो आपके जितने भी शेयर्स हैं, चाहे वो जिस भी कंपनी के रहे हों, लेकिन बिलोंग तो एक ही इंडस्ट्री को कर रहे थे, तो पूरे के पूरे शेयर्स क्या हो जाएंगे, गए, मतलब उसके पूरी की पूरी प्राइस डाउन हो जाएगी, क्योंकि आईटी सेक्टर्स में प्रॉब्लम आई, उस पर्टिकुलर सेक्टर में प्रॉब्लम आई। तो जब सेक्टर में प्रॉब्लम आई तो पूरा जो भी पैसा लगा था उस सेक्टर को, वो पूरा का पूरा डाउन हो गया। तो यहाँ पे मैंने रिस्क को डाइवर्सिफाई किया नहीं, रिस्क को डाइवर्सिफाई नहीं किया है। लेकिन अगर मैंने यहीं पे आईटी सेक्टर का भी लिया होता और बैंकिंग सेक्टर का भी लिया होता और टेलीकॉम सेक्टर का भी लिया होता या टेक्सटाइल सेक्टर का लिया होता, हमने ऐसे चार इंडस्ट्रीज़ के लिए लिए। अब मान लीजिए किसी इंडस्ट्री में, किसी इंडस्ट्री का मार्केट डाउन गया, पर कोई और मार्क, कोई और जो बाकी इंडस्ट्रीज हमारी थी वो डाउन नहीं गई, तो वो क्या कर लेगी, बैलेंस कर लेगी। ये जितना भी डाउन गया बाकी इंडस्ट्रीज उसको बैलेंस, इसमें अच्छा ग्रोथ आया तो वो उसको बैलेंस कर लेंगी। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो आपको प्रॉब्लम नहीं आई। ये क्यों हो पाया? क्योंकि आपने अपने इन्वेस्टमेंट को डाइवर्सिफाई कर रखा था, अलग-अलग जगह पे लगा रखा था। तो इन्होंने कहा कि रिस्क को कम करना है ना तो डाइवर्सिफिकेशन इंपॉर्टेंट है। मतलब अपने पोर्टफोलियो को जितना डाइवर्सिफाई करेंगे, जितनी जगह जगह अलग-अलग जगह पे पैसे लगाएंगे अपने पोर्टफोलियो में, उतना ही आपका रिस्क डाइवर्सिफाई होगा और वो मिनिमाइज होगा। यहाँ पे मैं रिस्क के रिगार्डिंग एक और बात क्लियर कर दूँ। रिस्क दो तरीके से होते हैं, एक होता है हमारा सिस्टमैटिक रिस्क, एक होता है हमारा अनसिस्टमैटिक रिस्क। देखिए जो हमारा सिस्टमैटिक रिस्क होता है ना, बेसिकली वो रिस्क आपका ये जो मॉडल है ना वो उसको कवर नहीं करती है। सिस्टमैटिक रिस्क कैसा होता है? सिस्टमैटिक रिस्क, रिस्क बिल्कुल अनकंट्रोलेबल होता है, वो मार्केट पे डिपेंड करता है, है ना, जो कि इन्वेस्टर्स चाहे जितना भी पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करे उस रिस्क को वो कंट्रोल नहीं कर सकता, उसके बियॉन्ड होता है, उसकी पावर के बियॉन्ड होता है। वहीं अनसिस्टमैटिक रिस्क जो होता है वो कंट्रोल किया जा सकता है, वो डाइवर्सिफाई, आप पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करेंगे ना, अलग-अलग जगह लगा के ना, उस रिस्क को कम कर सकते हैं, उसको हेज कर सकते हैं, तो वो अनसिस्टमैटिक रिस्क होता है। तो बेसिकली ये जो मॉडल है ना वो अनसिस्टमैटिक रिस्क को कवर करता है, सिस्टमैटिक रिस्क को कवर नहीं करता, उस पर फोकस नहीं करता है। ठीक है, तो एक चीज़ तो यहाँ पे क्लियर हो गई। तो, अ, यहाँ इन-, इस थ्योरी का दो कॉन्सेप्ट हो गया, रिटर्न को मैक्सिमाइज करना और रिस्क को डाइवर्सिफाई करना बाय डाइवर्सिफाइंग पोर्टफोलियो। रिस्क को रिड्यूस कैसे करेंगे? पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करके अलग-अलग सिक्योरिटीज़ में जो कि अनरिलेटेड हो, है ना। और इस मॉडल में, अ, ज़्यादा फोकस क्या किया गया, तो अब इस मॉडल, ये मॉडल कहता क्या है कि हमें क्या करना है, एक ऐसा इन्वेस्टर को क्या करना है कि एक ऐसा पोर्टफोलियो कंस्ट्रक्ट करना है जो इफ़िशियंट हो, है ना। तो बेसिकली MPT जो थ्योरी है इसे मॉडल थ्योरी भी कहते हैं। तो ये जो मॉडल थ्योरी थी ना वो फोकस करती थी एफिशिएंट पोर्टफोलियो पे। अब यहाँ पे एफिशिएंट पोर्टफोलियो का मतलब क्या हुआ, इन्होंने कहा ऐसा आप जब पोर्टफोलियो सेलेक्ट कर रहे हैं ना तो पोर्टफोलियो सेलेक्ट करते वक्त आपको एफिशिएंट बनाना है। और एफिशिएंट का मतलब उनका क्या हुआ, दो बात। पहली चीज़ कि जो भी रिस्क दिया गया गिवन लेवल ऑफ रिस्क में हाईएस्ट रिटर्न कमाना। एक, आपका पोर्टफोलियो ऐसा हो कि जो भी रिस्क है उससे हाईएस्ट रिटर्न कमाए, या तो ये कर रहा हो या फिर क्या कर रहा हो, और lowest risk for a given level of return, जो भी रिटर्न वो दे रहा है ना और जो भी रिस्क है उस रिस्क को कम कर दे। मतलब दो सिनेरियो बनता है, एक रिस्क को जितना है उतना ही रहने दो, रिटर्न बढ़ा दो। दूसरा, रिटर्न जितना है उतना ही रहने दो, रिस्क को कम कर दो। क्योंकि दो ही चीज़ तो इंपॉर्टेंट है, रिस्क और रिटर्न। तो या तो रिस्क को कम करो रिटर्न बढ़ाओ, या रिटर्न को उतना ही रखो रिस्क को कम कर दो। अगर आपने अपने पोर्टफोलियो को इस तरह से मैनेज कर लिया, दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन चूज करके आपने पोर्टफोलियो को मैनेज कर लिया, तो हम उसी पोर्टफोलियो को कहेंगे एफिशिएंट पोर्टफोलियो, जो कि एक इन्वेस्टर को कंस्ट्रक्ट करना चाहिए और इस मॉडल के थ्रू वो वो पोर्टफोलियो कंस्ट्रक्ट कर सकता है। ठीक है, इस बात को एक एग्जांपल से समझते हैं। सपोज करिए रिस्क ट्वेंटी परसेंट है और रिटर्न थर्टी परसेंट, कोई पोर्टफोलियो हम लेते हैं, उस पोर्टफोलियो में जो रिस्क है वो ट्वेंटी परसेंट का है, रिटर्न थर्टी परसेंट का। अब इस पोर्टफोलियो को हम एफिशिएंट कैसे बनाएंगे? या तो पहला तरीका क्या हुआ, हम यहाँ पे रिटर्न जो थर्टी परसेंट है इसको बढ़ा दें, मतलब फोर्टी परसेंट कर दें, और रिस्क सेम रहने दें ट्वेंटी परसेंट। मतलब अब हम ऐसे अपने इस पोर्टफोलियो को ऐसा कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं कि ट्वेंटी परसेंट का रिस्क ट्वेंटी परसेंट ही रहे, पर मेरा जो रिटर्न थर्टी परसेंट था ना वो बढ़ जाए, तो वो फोर्टी परसेंट रिटर्न हो जाए। तो ये हुआ पहला वाला highest return for a given level of risk. या तो ये करें, या फिर हम क्या करें, सेम रिटर्न पाएँ। सेम रिटर्न कितना, मतलब थर्टी परसेंट रिटर्न था पोर्टफोलियो का, थर्टी परसेंट ही रिटर्न रखने दें, पर हम उस रिस्क को जो कि ट्वेंटी परसेंट था उसको लोअर कर दें, मतलब दस परसेंट कर दें। अगर हम इन दोनों में से किसी भी तरीके से अपने पोर्टफोलियो को कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं तो वो पोर्टफोलियो हमारा क्या कहलाएगा, एफिशिएंट पोर्टफोलियो कहलाता है। इसी एफिशिएंट पोर्टफोलियो के साथ हम एक और कॉन्सेप्ट आपको देते हैं एफिशिएंट फ्रंटायर का। और एफिशिएंट फ्रंटायर का जो कॉन्सेप्ट है ना वो भी Markowitz के थ्रू ही दिया गया था। एक्चुअली एफिशिएंट फ्रंटायर है क्या चीज़, तो देखिए बहुत, अ, कम में हम इस चीज़ को, बहुत शॉर्ट में इस चीज़ को समझा रहे हैं। तो बेसिकली एफिशिएंट फ्रंटायर एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है, मतलब एक ग्राफ के थ्रू आप ना इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब ये जो ग्राफ के थ्रू आप रिप्रेजेंट करने वाले हो, शो करने वाले हो, क्या शो करने वाले हो, all possible combination of risky securities for an optimum level of return given a particular level of risk. तो जितना भी कॉम्बिनेशन एक पोर्टफोलियो में जितना भी कॉम्बिनेशन हो सकता है ना सिक्योरिटीज़ का, मतलब सपोज करिए जैसे आपने एक पोर्टफोलियो चूज़ किया जहाँ पे आपने IT sector, textile sector, telecom sector, तीन सेक्टर में इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचा हुआ है, ठीक। अब, अब इसमें कितना कॉम्बिनेशन बन सकता है, हो सकता है आपने पहले किया हो आ, कि, अ, फिफ-, आपने मतलब कि तीनों को इक्वल इक्वल रेशियो में बांटा, one is to one is to one is to में बांटा हो, मतलब अपना जितना भी पैसा है तीनों में बराबर बराबर सेक्ट-, तीनों सेक्टर में बराबर बराबर लगाया हो। फिर आपने क्या कर सकता है, एक और कॉम्बिनेशन आपका क्या बन सकता है, किसी एक सेक्टर में ज़्यादा लगा हो कंपैरिजन टू दोनों सेक्टर, या, अ, किसी एक सेक्टर को ज़्यादा वेट, फिर दूसरे सेक्टर को उससे कम, फिर तीसरे सेक्टर को उससे कम वेट, मतलब इस तरीके से आपने पैसे को इन्वेस्ट किया। मतलब all combinations of the risk securities, जो भी सिक्योरिटीज़ में आप पैसा लगाने जा रहे हो, जिस भी पोर्टफोलियो को आप कंस्ट्रक्ट कर रहे हो ना, उसमें क्या क्या कॉम्बिनेशन फ्रेम कर सकते हैं आप, उस कॉम्बिनेशन, क्योंकि वेट देंगे ना भाई 10 लाख का 5-5 लाख लगा रहे हैं, अगर मान लीजिए दो ही हम सेक्टर चूज़ कर रहे हैं तो 5-5 लाख लगा रहे हैं, या किसी में 6 एंड 4 लगा रहे हैं, या हम पहले वाले में 4 दूसरे वाले में 6 लगा रहे हैं, है ना, या हम 7 एंड 3 लगा रहे हैं, या 3 एंड 7 लगा रहे हैं, मतलब बहुत सारे कॉम्बिनेशन बन रहे हैं ना। तो क्या क्या जा रहा है, ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है सारी पॉसिबल कॉम्बिनेशन का उन सिक्योरिटीज़ का, और एक ऐसा, एक ऐसे उस पर आपको इस ग्राफ को रखना है जहाँ पे आपको ऑप्टिमम लेवल ऑफ रिटर्न मिले पर्टिकुलर लेवल ऑफ रिस्क, मतलब जितना भी रिस्क आप बियर कर सकते हैं ना उस रिस्क से मैक्सिमम रिटर्न आपको पाना है। अब आप सारे कॉम्बिनेशन को चूज़ करेंगे और सारे कॉम्बिनेशन से आप चेक करेंगे कि क्या रिटर्न मिल रहा है, क्या रिस्क है, क्या रिटर्न है, क्या रिस्क है। इस तरह से आप पूरा ग्राफ तैयार करेंगे, राइट। अब इसमें ये होता है कि भाई उस ग्राफ के बाहर जो चले गए उसका क्या मतलब निकलता है, उससे उससे नीचे हैं तो क्या मिलता है, लेकिन हम उस पोर्टफोलियो को, अ, अच्छा पाते हैं, उस पोर्टफोलियो को हम सही समझते हैं और कंस-, उसको चूज़ करते हैं जो क्या कहता है upper portion of the curve, मतलब जो कर्व आपका तैयार होगा ना जब आप ये पूरा एफिशिएंट फ्रंटायर बनाएंगे, ग्राफ सेट करेंगे कॉम्बिनेशंस को रख रख के, तो जो, अ, कर्व तैयार होता है उस कर्व के जो अपर पोर्शन में पोर्टफोलियो आता है ना उसे हम एफिशिएंट मानते हैं। क्यों? क्योंकि वो वो पोर्टफोलियो होता है जो मैक्सिमम रिटर्न देता है at a given level of risk, मतलब जो भी रिस्क का आपका चल रहा था उसी रिस्क पर वो सबसे ज़्यादा रिटर्न प्रोवाइड कर रहा होता है। तो that is all about efficient frontier, जो कि Markowitz के थ्रू ही दिया गया था और इसी मॉडल में दिया गया। इसी मॉडल में जब हम पोर्टफोलियो को सेलेक्ट करने वाले हैं ना, मैक्सिमम रिटर्न वाला पोर्टफोलियो, तो उस पोर्टफोलियो को कंस्ट्रक्ट कैसे कर रहे हैं, तो एफिशिएंट फ्रंटायर उसमें हेल्प करता है उसको कंस्ट्रक्ट करने के। ये हम ग्राफ बना के उसको सारे कॉम्बिनेशंस को रख के हम समझते हैं और बेस्ट वन को चूज़ करते हैं, राइट। सो, अ, अब अगर हम इन समराइज वे में देखें जितना हमने सबको समझा है, तो देखिए एक चीज़ क्लियर है कि ये जो पूरा, अ, मॉडल है, जो पूरा थ्योरी है ना, वो स्टैटिस्टिकल एनालिसिस के थ्रू, मतलब हम रिस्क को कैसे मेज़र करेंगे कि भाई इस पोर्टफोलियो में कितना रिस्क है, तो इस रिस्क को मेज़र करने के लिए ना उन्होंने स्टैटिस्टिकल टूल्स को यूज़ किया है, स्टैटिस्टिकली इसको एनालिसिस किया है, स्टैंडर्ड डेविएशन, कोरिलेशन, वेरिएंस, इन सब के थ्रू ना इस, अ, रिस्क को एनालिसिस करने की कोशिश की गई है, है ना। अब जब बीटा वगैरह है कि कितना सेंसिटिव है, अ, मतलब आपका सिक्योरिटी, देखिए बीटा क्या होता है, सिक्योरिटीज़ की सेंसिटिविटी को चेक करता है। तो, अ, जैसे सपोज करिए, अ, क्योंकि बीटा भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो जैसे आप समझिएगा कि मान लीजिए मेरी जो मेरी जो शेयर्स है, मेरी जो सिक्योरिटी है, अगर मार्केट डाउन जा रहा है तो मेरी सिक्योरिटीज़ पे कितना इंपैक्ट पड़ता है, क्या मेरी सिक्योरिटीज़ भी डाउन जाएंगी?
अगर मार्केट अप कर रहा है तो मेरी सिक्योरिटीज़ कितना, क्या अप करेंगी और करेंगी तो कितना करेंगे, मतलब वो कितना सेंसिटिव है मार्केट से, है ना। तो ये बीटा वन के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये बीटा जो होता है ना सेंसिटिविटी को मेज़र करता है, सिक्योरिटीज़ की सेंसिटिविटी को मेज़र करता है कि मार्केट से कितना सेंसिटिव है। कहते हैं ना कि, कि बहुत सेंसिटिव है, प्रॉब्लम आई नहीं कि तुरंत उसका इंपैक्ट पड़ा और ये प्रॉब्लम आई इस पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ा, ये हमें बीटा के थ्रू मेज़र किया जाता है। तो बेसिकली Markowitz मॉडल थ्योरी जो होता है ना वो पूरे रिस्क को मेज़र करेगा स्टैटिस्टिकल टूल के थ्रू, है ना। अब अगर स्टैटिस्टिकल टूल के थ्रू मेजर करने की बात करें तो बेसिकली ये क्या कहता है कि नेगेटिव कोरिलेशन का जो पोर्टफोलियो ना उसको सेलेक्ट करो, है ना। अब जब आप कैलकुलेट करेंगे, स्टैटिस्टिकल टूल अप्लाई करेंगे, तो जो पोर्टफोलियो में आपका नेगेटिव कोरिलेशन आ रहा है ना, इनके अकॉर्डिंग वो चूज़ करना चाहिए। अब कोरिलेशन क्या होता है, कोरिलेशन क्या करता है, दो चीज़ों के बीच में रिलेशन बताता है कि कितना एक दूसरे से म्यूचुअली ये रिलेट कर रहे हैं, एक का दूसरे पे कितना जा रहा है, ये रिलेशन इनको ये कोरिलेशन के थ्रू हम फाइंड आउट करते हैं, है ना। कोरिलेशन पे हमारा ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है। तो बेसिकली ये रिलेशन समझाता है, ये कह रहा है कैसा रिलेशन होना चाहिए, जो भी दो फैक्टर है रिस्क और रिटर्न, फैक्टर कौन से है इनके, रिस्क और रिटर्न, इन दोनों के बीच में कैसा रिलेशन चाहिए, नेगेटिव कोरिलेशन होना चाहिए, करेक्ट। अब देखिए पहली बात तो रिस्क और रिटर्न के बीच में नेगेटिव कोरिलेशन होना चाहिए। कैसे समझिएगा कि भाई अगर रिस्क कम है तो रिटर्न ज़्यादा हो, नेगेटिवली दोनों एक दूसरे को जा रहे हैं। अगर रिस्क डाउन जा रहा है तो रिटर्न कैसे जाना चाहिए, अपवर्ड जाना चाहिए। रिटर्न डाउन रहे और रिस्क अपवर्ड रहे ऐसा नहीं चलना चाहिए, है ना। तो नेगेटिव कोरिलेशन होना चाहिए। दूसरा साइड समझिएगा, जो भी सिक्योरिटीज़ आपने पैसे लगाए हैं ना, आपको नेगेटिव कोरिलेशन का हम अलग अलग टाइम पे कैलकुलेट करेंगे। रिस्क रिटर्न के एवरेज के बेसिस में, सिक्योरिटीज़ के बेसिस में अगर बात करें तो जैसे security A, security B, security C इस पोर्टफोलियो में लगी हुई है, तो ये सिक्योरिटी ए बी सी ना नेगेटिवली कोरिलेट करती हूँ। नेगेटिवली कोरिलेट करने का क्या मतलब हुआ कि ऐसी सिचुएशन जहाँ पे अगर एक सिक्योरिटी डाउनवर्ड मूव कर रही है ना, तो दूसरी वाली सिक्योरिटीज़ कैसे मूव करनी चाहिए, अपवर्ड मूव करनी चाहिए, है ना। सपोज करो एक, एक सेक्टर की सिक्योरिटीज़ के जो एक सेक्टर की सिक्योरिटीज़ है ना उसका रेट डाउन जा रहा है, तो बट ऑब्वियसली बात है मेरी जो नेक्स्ट सिक्योरिटीज़ हो ना वो ऐसी हो कि जो इससे इम्पैक्ट ना हो, वो अलग इंडस्ट्री को बिलोंग करते हो, वो इंडस्ट्री ग्रूम कर रही हो, वो इंडस्ट्री बढ़ रही हो। एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे सपोज करिए कि जब आपका आया था कोविड का सिनेरियो, तो कोविड के सिनेरियो में ऐसा पोर्टफोलियो अच्छा रहा होगा जो फार्मास्यूटिकल्स और अदर इंडस्ट्रीज़ के में एक साथ लगा हो। जैसे मान लीजिए आपने ऑटोमोबाइल सेक्टर में आपका जो पोर्टफोलियो था वो ऑटोमोबाइल सेक्टर और फार्मास्यूटिकल दोनों का कॉम्बिनेशन था। अब कोविड आया तो पूरा ऑटोमोबाइल सेक्टर बंद हो गया, है ना, डिमांड खत्म हो गई, मतलब कार वगैरह जो कुछ भी थी नहीं आ रहा। तो ऐसे समय समय में ऑटोमोबाइल सेक्टर्स के जो सिक्योरिटीज़ या जो भी शेयर्स थे, वो जो भी चीज़ें थी वो डाउन जा रही, पूरा मार्केट डाउन जा रहा था तो वो भी डाउन जा रही थी। लेकिन वहीं पर अगर फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ में भी आपके शेयर्स लगे थे तो फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ में नए नए प्रोजेक्ट आ रहे थे जिससे कि रिसर्च हो रही थी, वो ग्रूम कर रही थी, वो आगे बढ़ रही थी। तो अगर आपके पोर्टफोलियो का कॉम्बिनेशन ऐसा रहा हो कि ऑटोमोबाइल सेक्टर और आपका फार्मास्यूटिकल सेक्टर दोनों में लगा था, तो अब भले ही ऑटोमोबाइल सेक्टर डाउन जा रहा हो, लेकिन फार्मास्यूटिकल सेक्टर्स के ग्रूम करने से ओवरऑल जो रिस्क था ना वो कम हो गया होगा। पूरी लॉस में आप नहीं चाहते क्योंकि दूसरे ने उसको क्या कर लिया, कवर कर लिया। तो negative effect is one is covered by the other. तो अगर एक नेगेटिव जा रहा है तो पॉजिटिव वाले ने उसको कवर कर लिया। तो हमेशा इसका नेगेटिव कोरिलेशन होना चाहिए इस portfolio theory का। जब आप सेलेक्ट करेंगे ना तो इस बात का हमें ध्यान रखना होता है। अब हम बात करते हैं किसकी, अब हम बात करते हैं Markowitz's theory के अजम्पशंस की। तो देखिए इस तरह के कुछ एजम्पशंस हैं। पहली एजम्पशंस क्या हो गई, ये पूरा मॉडल ये मानता है कि जो इन्वेस्टर्स होते हैं ना बहुत रैशनल होते हैं, और रैशनल इन द सेंस कि वो हमेशा बिहेव करते हैं एक सर्टेन मैनर में, मतलब वो ऐसे ही चलेंगे, उनका ऐसा ही अप्रोच होगा। तो उन्होंने सभी के लिए ना यूनिवर्सली एक अप्रोच सेट कर दिया कि सारे इन्वेस्टर्स रैशनल होते हैं, बहुत सोच विचार के और कुछ ही चीज़ में, अ, इन्वेस्ट करेंगे, बहुत रैशनली होंगे, कम समझ के खर्च करेंगे और एक सर्टेन मैनर में वो बिहेव करते हैं। तो एक एजम्पशन इनकी हो गई। दूसरा एजम्पशन ये इन्वेस्टर के रिगार्डिंग इनका क्या है कि सारे के सारे इन्वेस्टर कैसे होते हैं, रिस्क एवर्स होते हैं, मतलब किसी भी इन्वेस्टर को ना रिस्क नहीं लेना है। सब के सब इन्वेस्टर ये सोच के बैठते हैं कि उनको रिस्क चाहिए ही नहीं चाहिए, बिल्कुल नहीं चाहिए। लेकिन एक्चुअली अगर देखा जाए ना तो यूनिवर्स यूनिवर्सली ऐसा सच नहीं है, क्योंकि सारे इन्वेस्टर्स ऐसे नहीं होते हैं जो ये सोच के बैठते हैं कि उनका रिस्क लेना ही नहीं है। बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर्स होते हैं जो रिस्क के प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने के लिए रेडी रहते हैं कि अगर ये हम रिस्क लेंगे और हमें मैक्सिमम रिटर्न मिल सकता है तो हम रेडी हैं, हम ये रिस्क लेंगे, और रिस्क का लेवल भी वो बढ़ाते हैं, मतलब उनकी रिस्क एपेटाइट की जो कैपेसिटी है ना वो ज़्यादा होती है। तो, अ, ये मानना जो कि इस मॉडल का एजम्पशन था कि सारे सारे रिस्क अवर्स है, ये इसकी एक क्रिटिसिज्म भी है कि ऐसा नहीं है। बेसिकली मैंने यहाँ पे Markowitz's theory के एजम्पशन के साथ उसी में क्रिटिसिज्म को भी कवर करने की कोशिश की है कि वो रैशनल बिहेव करते हैं जबकि ऐसा नहीं होता है, ये रिस्क एवर्स होते हैं जबकि एक्चुअली ये ट्रू नहीं है, है ना। फिर, ए, दूसरी चीज़ क्या है कि यहाँ पे इस मॉडल में जो एज्यूम किया गया है वो टाइप ऑफ एसेट्स के रिगार्डिंग कि जितने भी सिक्योरिटी है, जो भी एसेट्स में आप पैसा लगाने वाले हैं अपने पोर्टफोलियो में, वो एसेट्स कैसी होती हैं, दो ही तरह की होती हैं, या तो रिटर्न कम देंगी या तो रिटर्न ज़्यादा देंगी। दो ही तरह का, का आपका एसेट्स का सिनेरियो होता है। जबकि ऐसा नहीं है, कुछ ऐसे भी सिक्योरिटीज़ होती हैं वो जो मॉडरेट होती हैं, मतलब ना तो वो बहुत हाई रिटर्न दे रही होती हैं ना ही बहुत कम रिटर्न दे रही होती हैं, वो बीच में काम कर रही होती हैं। तो यहाँ पे पूरे एसेट्स को सिर्फ दो ही पार्ट में डिफाइन कर दिया, लो रिटर्न या हाई रिटर्न, जबकि ऐसी बात नहीं होती है। और, अ, एक और इनका जो एजम्पशन था वो क्या, मार्केट क्या होता है हमेशा एफिशिएंट होता है, मतलब क्या कि मार्केट हमेशा एक डायरेक्शन पे वर्क कर रहा होता है, और मतलब जैसा मार्केट को अगर मूव कर रहा है तो सारे जो भी सेक्टर्स हैं वो अकॉर्डिंगली मूव करते होते हैं। मार्केट का अपना एक, अ, एक फ्रेम है और वो सिचुएशंस के अकॉर्डिंग उसी तरह मूव करेगा हमेशा। उन्होंने उस मार्केट की मूवमेंट के बारे में एनालिसिस कर लिया कि वो वैसा ही मूव करेगा, इसीलिए शायद उन्होंने से-, अ, सिस्टमेटिक रिस्क को फोकस नहीं किया, जबकि सिस्टमेटिक रिस्क बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, अ, क्योंकि वो हमारे बियॉन्ड है और वो मार्केट पे डिपेंड करता है और मार्केट हमेशा एक तरह से वर्क नहीं करता है। तो एक तो ये इनका एजम्पशन था जो कि सही नहीं एजम्पशन था। इसके अलावा Markowitz का एजम्पशन और भी है कि Markowitz कहता है कि portfolio assume that every investor has unlimited access to information about the market changes.
मतलब हमें पहले से ही पता है, मतलब हम आराम से हमको मार्केट में क्या चल रहा है, कैसे नहीं है, क्या वहाँ पे हो रहा है, हमको मार्केट की सारी इन्फॉर्मेशन हर इन्वेस्टर के पास होती है। पर अगर रियलिटी की बात करें ना तो ये नहीं होता, हर इन्वेस्टर के पास इतनी नॉलेज नहीं होती है, वो इतना ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं होता है सिक्योरिटीज़ के बारे में कि वो हर चीज़, हर मार्केट से रिलेटेड, हर सिक्योरिटी से रिलेटेड, हर रिलेवेंट डेटा को समझ सके। तो ऐसा इन्वेस्टर्स के पास नहीं होता है, है ना। दूसरी एजम्पशन इस थ्योरी की क्या है कि डाइवर्सिफिकेशन इंपॉर्टेंट, मतलब इस ये थियरी जो है दो ही बात पे तो काम कर रही थी। पहली बात तो काम क्या कर रही थी कि भाई रिटर्न को बढ़ाना है, दूसरा रिस्क को मिनिमाइज करना, और रिस्क को मिनिमाइज करने का एक ही तरीका उन्होंने बताया क्या, डाइवर्सिफिकेशन। तो actually diversification is only way to minimize the investment risk, जबकि ये सही नहीं है कि सिर्फ पोर्टफोलियो को हम डाइवर्सिफाई कर दें, जितने ज़्यादा सिक्योरिटीज़ में अपने पोर्टफोलियो को, मतलब अपने पोर्टफोलियो में जितनी ज़्यादा सिक्योरिटीज़ को हम कवरेज देंगे उतनी ज़्यादा हमारा रिस्क डाइवर्सिफाई हो जाएगा और उसकी वजह से हमारा रिस्क मिनिमाइज हो जाएगा। तो सिर्फ डाइवर्सिफिकेशन के बेस पे रिस्क को मिनिमाइज कर पाना पॉसिबल नहीं होता है, और जबकि इस मॉडल में सिर्फ इसी को फोकस किया गया रिस्क को मिनिमाइज करने के लिए। ये मॉडल जो होता है मेंशन करता है ब्रैकेट ऑफ बियरेबल लॉस कि कित मतलब हर एक के लिए ना लॉस का एक कंडीशन है कि इतना तक लॉस वो बियर कर सकता है। पर रियल वर्ल्ड में इन्वेस्टर्स किसी एक ब्रैकेट में नहीं आते हैं कि जैसे एक पर्टिकुलर इन्वेस्टर ही एक, एक टाइम फेज़ में एक अलग रिस्क के ब्रैकेट में रहता है कि वो इतना रिस्क कवर कर सकता है, पर अलग टाइम फेज़ में ही उसका जो रिस्क को एपेटाइट करने का कंडीशन है, मतलब रिस्क को जितना वो डाइजेस्ट कर सकता है ना, वो कंडीशन चेंज हो जाती है। एक टाइम हमारा अच्छा था तो हम ज़्यादा रिस्क ले सकते थे, पर समटाइम्स हम उतने रिस्क लेने की कंडीशन में नहीं है। और ये रिस्क लेना ना लेना इन्वेस्टर्स के कई फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, उनके टाइम्स पे, उनके एज पे, ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो रिस्क लेने की कैपेसिटी पे डिपेंड करते हैं। तो उन, उन्होंने ना लॉस को बेयर करने के लिए एक पूरा ब्रैकेट सेट कर दिया कि इतना लॉस ले सकते हैं, इतना रिस्क वो कर सकते हैं। तो इस तरह का मॉडल या इस तरह का एजम्पशन इस थ्योरी का था। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best. Thank you so much.